Accounting principle का चैप्टर नंबर थ्री काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और कोई भी कॉन्सेप्ट अगर आपका इससे मिस होता है तो समझ लो कि ये पूरी की पूरी नींव हिल जाए। तो गलती मत करना कोई भी पॉइंट को छोड़ने के लिए, इसलिए पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को अच्छी तरीके से समझना। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे तीन क्वेश्चन पूछे थे, बहुत सारे बच्चों ने रिप्लाई किया है। आप में से कोई बच्चा जो इस वीडियो को देख रहा है, अगर वो रिप्लाई करता है तो मुझे समझ में आएगा कि इसमें हम क्या डिसीजन ले सकते हैं। एक तो क्या वीडियो डेली आनी चाहिए, दूसरा मैंने बोला था आपको कि ये जो वीडियो अपलोड का टाइम है क्या उसको चेंज करना चाहिए, मतलब किस टाइम पे सूटेबल टाइम क्या है और टेस्ट किस तरीके से लें, ये मुझे नीचे कमेंट में करके बताओ। और हाँ, अगर आपने टेलीग्राम चैनल को अब तक ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां जाकर आप उसको ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे अपडेट हम वहां पर देते रहते हैं, है ना। Accounting principles में पीछे की जो वीडियोस थी हमारी, उसमें मैंने यहाँ तक के पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट समझा दिए थे। आज एक मैचिंग कॉन्सेप्ट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और बहुत डिटेल में आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि इस कॉन्सेप्ट को लेकर बहुत सारे कंफ्यूजन है बच्चों के मन में। इवन टीचर्स भी समझाते हुए मतलब समझो कि हालत बुरी हो जाती है कई बार, क्योंकि कॉन्सेप्ट थोड़ा टेढ़ा है, लेकिन बहुत आसान तरीके से मैं आपको समझाने वाला हूँ। तो इसलिए कोई भी कॉन्सेप्ट को गलती से भी स्किप मत करना, है ना। देखो, मैचिंग प्रिंसिपल नाम से पता चल रहा है, मैचिंग। मैचिंग मतलब क्या, जैसे अब मैंने शर्ट पहनी हुई है तो इसी के मैचिंग से मैं पैंट पहनूंगा, है ना, टाई भी इसी के मैचिंग से लगाऊंगा। तो मैचिंग मतलब मैच करना। यहां पे क्या है कि अकॉर्डिंग टू दिस प्रिंसिपल, पहले समझो कॉन्सेप्ट में बता क्या रहा हूं। According to this principle, expense incurred in an accounting period should be matched with its revenue recognized in that period. मतलब जो हमने एक्सपेंस पे किया है, जो रेवेन्यू हमने रिसीव किया है, ये आपस में उस पर्टिकुलर पीरियड से मैच्ड होने चाहिए। कहने का मतलब ये है कि ये जो हमने यहाँ पे ईयर्स लिखे हैं, आपको कोई भी accounting, जो ये आपका accounting पीरियड है, इसी accounting पीरियड में आपको कंसीडर करना है। मैं समझता हूं कि ये वाली बात से अभी उतनी क्लियर नहीं हुई होगी, तो चलो जरा एक एग्जाम्पल लेते हैं। तो इस बात को मैं अपने इस एग्जाम्पल से समझाता हूं। यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल पहले से रखा हुआ है, चलो इसको हम हटा लेते हैं। पहले मैं समझाता हूं आपको कि क्या है। जैसे हमारे यहाँ पे पूरा एक पब्लिकेशन डिपार्टमेंट है जो हमारे पूरे के पूरे नोट्स, असाइनमेंट, टेस्ट, ये सारे के सारे प्रिपेयर करते हैं। इवन मेरी बुक भी आ, हम लोग अपने इन हाउस पब्लिकेशंस करते हैं। तो अगर मैं अपने इस पब्लिकेशन डिपार्टमेंट की बात करूँ तो बहुत सारे लोग काम करते हैं। इसमें से मान लो हमने इस डिपार्टमेंट को मार्च के महीने के, point to be noted, March के महीने की सैलरी देनी थी। अब मान लो मार्च के महीने की सैलरी जो है टोटल मान लो हमको देना था इसके अंदर मान लो एटी थाउजेंड रुपीज़। अब ये जो एटी थाउजेंड रुपीज़ हमें देना था वो हमने नहीं दिया।
हमारा अकाउंट एक पॉइंट टू बी नोटेड, ध्यान से समझना, 1 अप्रैल से चालू होता है और अगले साल 31 मार्च 2020 को, मतलब 2020 को ही मान लो हमारा का पूरा अकाउंट खत्म हो जाता है। अब ये जो पेमेंट है हम इस पेमेंट को अप्रैल में देंगे। पॉइंट टू बी नोटेड, हमने काम तो पर्टिकुलर उस टाइम पे करा लिया, हो सकता है उस टाइम पे करा के हमने वो सारे के सारे, क्योंकि जो भी नोट्स हैं, असाइनमेंट्स हैं, ये सब हम सेल पे लगा देते हैं। आप में से बहुत सारे बच्चे मुझसे पूछते हैं सर आपकी बुक, बाकी सारी चीज़ें, आप हमारा मोबाइल एप्लीकेशन प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर लो, StayLearning के नाम से, S T A Y L E A R N I N G, stay learning, जिस नाम से हमारा YouTube चैनल है इसी नाम से मोबाइल एप्लीकेशन है, जाके डाउनलोड करो। मार्केट में वो बुक आप बाई करोगे 400, 500, हज़ार रुपये की मिलेगी, सिर्फ 99 रुपीज़ में वो पूरा का पूरा नोट्स असाइनमेंट बहुत क्रिस्टल क्लियर हमने बनाया हुआ है, जाके आप उसको जरूर देखना। सैंपल भी है उसके अंदर तो क्लियर हो जाएगा। बहुत कम फीस में, मेरी पूरी कोशिश है कम से कम फीस पे करके ना दूर दराज के बच्चे, गाँव के बच्चे भी इस चीज़ को आप ले सके। कॉस्टिंग है आप समझ सकते हो डियर, बट मेरी पूरी कोशिश है कि कम से कम फीस में मैं आपको पढ़ाऊँ, है ना। तो 80 के ये हमने पेमेंट नहीं करी और वो अप्रैल के महीने में हमको पेमेंट करनी है। आप समझ सकते हो कि हमने आ, सेल पे लगा दिया, हमें रेवेन्यू भी मान लो आना चालू हो गया, लेकिन आ, जो स्टाफ का पेमेंट है वो अभी नहीं दिया। मतलब ये जो अकाउंटिंग पीरियड है 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक का, इस पीरियड के दौरान जो भी सेल्स है, जो भी आ, आ, जो भी रेवेन्यू है, जो भी एक्सपेंसेस है वो रिकॉर्ड होने चाहिए। एक लाइन यूज कर रहा हूं, उस लाइन को समझना, आइदर पेड और नॉट पेड। लेकिन अगर आ, काम लिया गया है, अगर आ, उस पर्टिकुलर पीरियड से रिलेटेड है तो आपको कंसीडर करना है। आइदर रिसीव्ड और नॉट रिसीव्ड, अगर कोई खर्चा इनकम है तो आपको रिकॉर्ड करना है। अगर आपने एडवांस में पे कर दिया, अब एग्जांपल के तौर पे बताता हूं, मान लो यहां पे इस डिपार्टमेंट में, मान लो एक डिपार्टमेंट है हमारा मार्केटिंग डिपार्टमेंट, उस मार्केटिंग डिपार्टमेंट में मान लो एक बंदा है, उसकी सैलरी है मान लो पच्चीस हजार रुपये, है ना। अब वो मार्केटिंग डिपार्टमेंट का बंदा जो है वो कहता है कि मार्च के महीने में आया हमारे पास और कहता है सर एक्चुअली मुझे एडवांस सैलरी की ज़रूरत है क्योंकि मेरे घर में कोई प्रॉब्लम है, मुझे चाहिए। ठीक है, हमने बोला चलो ठीक है। उसने क्या किया, दो महीने का एडवांस ले लिया। पच्चीस हजार जो मार्च के महीने की सैलरी थी वो तो ली ली और आगे दो महीने का एडवांस ले लिया, मतलब अप्रैल के महीने का और मई के महीने का एडवांस ले लिया। आप समझो अप्रैल और महीने का टोटल पचास हजार रुपये लिया, आने वाले टाइम का ले लिया। सवाल ये उठता है काम कब करेगा वो, अप्रैल और मई के महीने में करेगा, लेकिन पैसे कब ले लिया उसने, मार्च में ही ले लिया। सवाल यह है कि क्या ये मेरा खर्चा हो गया? नहीं हुआ। अप्रैल और मई के महीने में जब वो काम करेगा तब ये पैसे होंगे। तो क्या ये इस अकाउंटिंग ईयर का खर्चा है? नहीं है, ये प्रीपेड है। तो रूल के मुताबिक अगर पैसे नहीं पे किए तो वो एक तरीके से आउटस्टैंडिंग होता है, जिसको बोलते हैं जितना भी आपने एक्सपेंस पे किया उसमें से ऐड कर दो कि आउटस्टैंडिंग अगर नहीं दिया तो।
और अगर आ, उस पर्टिकुलर पीरियड का आपने कोई एडवांस पेमेंट दे दी है तो उसको माइनस कर देंगे प्रीपेड करके। आगे चल के फाइनल अकाउंट का चैप्टर पढ़ेंगे, वहां ये यूज होगा। तो हमने बोला है यहाँ पे, अभी पूरी जो कॉन्सेप्ट है ये बताया कि एक्सपेंसेस पेड जो है उसमें लेस कर देंगे प्रीपेड। कहने का मतलब ये है revenue is incurred in profit and loss account. आगे पढ़ेंगे हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। तो then all expenses incurred either paid or not paid should be shown in profit and loss account. और अगर पे नहीं किया है तो पे कर दिया तब तो ठीक है, नहीं पे किया तो आउटस्टैंडिंग को ऐड करके लिखोगे आप, है ना। वो पे किया है तो वो पूरा का पूरा आएगा ही आएगा। नाउ एक्सपेंसेस पेड, अगर आपने एडवांस में पे किया, नहीं लिखा है revenue related to it will be on in following year, मतलब जैसे हमने एक्सपेंसेस जो है वो आने वाले साल, मतलब आने वाले पीरियड के लिए पे कर दिया। जैसे मैंने बताया है यहाँ पे, मान लो हमारे हमने पूरे साल में, मान लो एग्जाम्पल के तौर पे हमने कुछ 18 लाख रुपए का खर्चा किया, जो हमारा खर्चा हुआ एक्सपेंस हुआ 18 लाख रुपए का, ठीक है। अब इसमें से मान लो कुछ इंप्लॉय थे, उनको हमने टोटल मिला के 1 लाख रुपए एडवांस में पे कर रखा है। अब 1 लाख रुपए एडवांस में पे कर रखा है तो 18 लाख रुपए हमारे जेब से चले गए, उसमें से 1 लाख एडवांस है जो आने वाले साल का है। तो सवाल यह है कि एडवांस को यहाँ पे रिकॉर्ड नहीं करेंगे, तो जो हम रिकॉर्ड करेंगे अपनी बुक्स में वो 17 लाख रुपए ही रिकॉर्ड करेंगे, वो 17 लाख ही रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ समझने वाली थी यहाँ पे, ये कॉन्सेप्ट काफ़ी टिपिकल लगता है बच्चों को, इसलिए इस कॉन्सेप्ट में हमने टाइम लगाया। एक तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट और है, revenue is received during an accounting year but against it service will rendered in next year. जैसे कि कई बार क्या होता है, मान लो अभी हम लोग प्लान कर रहे हैं कि भाई बीएसटी का कोर्स जो है वो लॉन्च करें और बीएसटी की क्लासेस भी स्टार्ट करें लेना। हाँ, बताना मुझे नीचे कमेंट में क्या आप बीएसटी की क्लास अगर हम लोग चालू करते हैं तो कितना इंटरेस्टेड है, मुझे नीचे कमेंट में बताना। तो इसके लिए मान लो जो पेड क्लासेस है लाइव ऑनलाइन का या वीडियो लेक्चर का, उसके लिए मान लो हमने हमारे पास जितने भी बच्चे हैं उसकी प्री बुकिंग चालू कर दी और हमने कहा कि वैसे इसकी फीस होगी मान लो 3000, लेकिन कोई अभी ले लेता है तो सिर्फ 900 में पूरा का पूरा कोर्स जो है वो मिल जाएगा, प्री बुकिंग है। और ये ध्यान रखना, ये मार्च के महीने में हमने अनाउंसमेंट किया। कौन से महीने में किया? मार्च के महीने में। और हमने कहा अप्रैल एंड तक आपको ऐप में मिल जाएगा। अब मान लो उसमें से बहुत सारे बच्चों ने मार्च के महीने में ही पेमेंट देके उसको बुक कर लिया। आप समझ सकते हो कि ये जो सर्विस है ये सर्विस अप्रैल के महीने में जाएगा। अप्रैल बोले तो अगले साल, अप्रैल बोले तो हमारा अकाउंट 31 मार्च को खत्म हो जाता है अगले साल, लेकिन पेमेंट तो हमने एडवांस में ले ली। अब ये जो है इसको बोलते हैं सर्विस बाद में रेंडर करेंगे लेकिन पेमेंट पहले ले ली। सवाल यह है कि क्या ये इनकम मार्च के महीने की इनकम है? नहीं, ये इनकम अगले सेशन, अगला जो accounting ईयर है उसकी इनकम है, अप्रैल और उसके बाद के पीरियड की। कहने का मतलब यह है कि अगर मैं इसको थोड़ा सा आपको यहाँ पे दिखाऊं, ये दो साल ले लेते हैं, मान के चलते हैं कि ये जो है हमारा ये एक चार एक चार दो हज़ार, कोई भी पीरियड ले लेते हैं, चलो एक चार बीस ले लेते हैं और इकतीस तीन इक्कीस, और ये फिर चालू होगा एक चार दो हज़ार इक्कीस से और ख़त्म होगा इकतीस तीन दो हज़ार बाईस को। यहाँ पे मार्च के महीने में हमने ऐप लॉन्च कर दिया और एडवांस प्री बुकिंग ले ली और पेमेंट सबने एडवांस में दे दिया, लेकिन ये अप्रैल के महीने में हम लोग ऐप देंगे बच्चों को। आप समझ सकते हो डियर, प्री बुकिंग ले ली अप्रैल के महीने में, तो ये जो इनकम है ये इस साल से रिलेटेड है, इस साल से रिलेटेड इनकम नहीं है। कहने का मतलब ये है कि ये इनकम अगले साल से लिया जाएगा। तो यही बोला है हमने कि revenue will be also recognised in next year. ये कॉन्सेप्ट बच्चों को नहीं समझ में आता। बताना इतना टिपिकल कॉन्सेप्ट जिसको मैंने पूरी कोशिश की कि सिंपल लैंग्वेज में आपको समझाऊं, तो मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट आपको कैसा लगा, है ना। चलिए, उम्मीद करता हूं कि ये जो चीज़ें मैंने बताई है आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा, है ना। मिलेंगे हम लोग अगली क्लास में, बट वो तीन क्वेश्चन का आंसर मुझे दोबारा देना। बहुत सारे बच्चों ने रिप्लाई किया है, बट आप में से कोई नया बच्चा जिसने अभी रिप्लाई नहीं किया तो बताना क्या वीडियो रेगुलर आना चाहिए। दूसरा क्वेश्चन मैंने पूछा आपको कि टाइम क्या होना चाहिए, और तीसरा टेस्ट किस तरीके से लिए। वीडियो कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट में बताओ, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को बताओ। चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया, आज बोल रहा हूँ चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, ठीक है, और लाइक्स बढ़ा दो डियर, क्योंकि मेरे को इससे मोटिवेशन मिलता है ना। मिलेंगे हम लोग अगली क्लास में, तब तक के लिए all the best, take care, जय हिंद, जय भारत।